जैहिन सात्यों स्वागत है आपका सेल्प स्टेडी के लासे इसमिजन यूटूब चैनल में सो सात्यों स्टार्ड हो चुका है आज का इस सेशन सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक कर दें और दोस्तों यहां पर आज अपन पढ़ने वाले हैं हिंदी साहत के कुछ बहुत ही इंपोर्टेंट होंगे ठीक है तो सेल्प स्टेडी के लासे से अप डाउनलोट कर लो और जितने भी साती जोनों ने अभी तक दोस्तों फिरी टैस सीरेज जॉइन नहीं की है यहां पर पंजाब मास्टर के डर का जो है माडल पेपर लांच हो गया है ठीक है तो जो भी हमारे पंजाब master cadder वाले साती हैं वो आ जाए और इस model paper में दोस्तों आप model paper लगा सकते हैं अपनी practice कर सकते हैं 4500 question रहेंगे मात्र 5999 का यह model paper है दोस्तों 30 model paper आपको मिलेंगे पूरे है ना 4500 question का एक target रहेगा ठीक है चार्ट करते हैं आज कुछ महत्पूर्ण दोस्तों कथनों पर अपन चर्चा करेंगे महत्पूर्ण चीजों पर चर्चा करेंगे आप सहमत हैं तो वीडियो को लाइक और अपने मित्रों तक एक बार शेयर जरूर कर दो ठीक है और दोस्तों सेल्पिस्टेडी के लासे से समानता किस से की है दोस्तों कभीर से की है याद रख लेना यहां से आपसे अगर कॉस्चन आएगा कि निम्र मैंसे बताईए किस से दोस्तों किस लेखक की किस कभी की समानता कभीर से की जाती है तो किस की समानता कभीर से मुक्तिवोद की समानता कभीर से की जाती है आपको पता होगा एक मुक्तिवोध रचना का नाम है लखना किसकी है आपको भटाक सी बता ना अंधेरे में मुक्तिवोध की सबसे लंभी तता सरवादिक चर्चित कविता है इन्हों ने इस कविता में अपनी समग्र रचनात्मक्ता को पूरे आवेक के साथ it दोस्त sayं दोस्तों है अंधेरे में क्या हो जाती है मुक्ती हो जाती है अंधेरे में कविता जो है यह मुक्ती वोध की है ठीक है शबी लोगों को बताना है यहाँ पर देखो अंधेरे में दोस्तों कविता एक स्वपन कथा है यानि कि यह क्या है फैंटसी है ठीक है यह फैंटसी अंतर दर्शन क एसी प्रिकरिया के रूप में प्रयोक्त है जिसमें एक इस्तर पर शामराजबादी पूझी बादी और फॉसिष्ट प्रतिष्ठानों की गतिविदियों की रहस्ट खुलते हैं और दूसरे इस्तर पर इस बाहर जगत और अंतर जगत की विशिमता के संबेद नातमा ज्यान क दोस्तों परस पर क्या होता है आबद होता है तो आपको सिर्फ इतना याद रखना अंधेरे में कभीता की रचनाकार कौन है यह एक क्या है यह एक स्वपन कथा है यह एक फेंटसी है ठीक है तो अंधेरे में आपको याद रखते ना उसके बाद दोस्तों याद रखते ना है आपसे question पूछा जाता है कि fantasy का कभी किसे कहा जाता है तो आप क्या बताओगे fantasy का कभी किसे कहा जाता है मुक्ति बोध को ठीक है और fantasy ने दोस्तों मुक्ति बोध ने fantasy को क्या कहा है अनुभाव की कन्या कहा है ये question आपको याद रख्टे नहें मुक्तीबोध ने ये आपको याद रख्टे नहें कि मुक्तीबोध ने fantasy को क्या कहां अनुभाव की कन्या कहां है इस और अपन आद रखेंगे मुक्तीबोध की कविता तिलिजमी अयारी उपन्यासों की कथा है अदोद चमतकारों, भयाबाय चित्रों, दराबनी सूर्तों, आतंक ध्यसत आदी से परिपूरे थे दोस्तों, मुक्ति बोत की कभीता है, है ना सिर्फ फिरे का गीत, मुक्ति बोत का आत्म रिक्षन का गीत है, दोस्तों, कौनसा, सिर्फ फिरे का गीत, ठीक है, मुक्ति बोत की भूल गलती कभीता किसके भूल गलती से कभी कभी क्या हो जाती है भूल गलती से मुक्ति हो जाती है तो भूल गलती कभीता में भूल गलती को ही सुल्तान के रूप में पेस किया गया भूल गलती कभीता ठीक है उसके सामने हतगड़ी पहने हुए उंचे कद का मूर्त रूप इमान प्रस्तोत होता है सारे धार में एक संतुर से एक सरदार आदिक हामोस रहते हैं इमान को जीवन की सर्वनाक सरते मंजूर नहीं तो यह मुक्तिवोत की एक कविता भूल गलती भी है दोस्तो जैसे अंधेरे में है भूल गलती भी दोस्तो इनकी है इसको याद करेंगे उसके ब बात करते हैं ब्रह्मराक्चस की तो ब्रह्मराक्चस मुक्तिवोद की प्रिसिद्ध लंबी कविता है ब्रह्मराक्चस कैसी कविता है दोस्तों मुक्तिवोद की प्रिसिद्ध लंबी कविता कौनसी है तब आपको याद करना है कि सर मुक्तिवोद की जो प्रिसिद्ध लंब कभिता वो कौन सी है ब्रह्म राक्षस ब्रह्म राक्षस है ना यह याद रख रहे ना है और इसमें ऐसे ब्रह्मन को प्रस्तुत किया गया जो आत्रप्त कांचाओं के साथ मर गया और ब्रह्म राक्षस बन गया ब्रह्म राक्षस ठीक है तो ब्रह्म राक्षस याद करो समसे अब आपसे question आएगा आपसे question पूछा जाएगा कि समसेर बहादुर ने मुक्ती बोध की किस कविता के लिए एक दहकता इस पाती दस्ता बेच कहा है तो किस कविता के लिए कहा है वो कहा है दोस्तों अंधेरे में कविता के लिए अंधेरे में कविता की रचनाकार कौन है तो अंधेरे में कविता की रचनाकार है दोस्तों कौन शमशेर बहादूर कौन है शमशेर बहादूर इसको याद रखो अंधेरे में कविता सर्व प्रतमशन 1964 में दोस्तों कलपना पत्रीका कलपना पत्रीका में प्रकासित हुई थी और इसका प्रतम प्रकासन असंका के दीप अ अधिरे का कि गीत हिरोष इसको ञार रखो सारा सहर सीरसक कविता में बरनेत बिनास लीला किसी परोक्च सत्ता द्वारा नहीं बलकि सुयम मनुष्च द्वारा रची जा रही है दोस्तो सारा सहर सीर्सक कविता में है ना इसको अपन को याद करना है उसके बाद जो आपके लिए important है दोस्तो कि इसने सपत कविता में मिस्तर जी गांदी जी के प्रेम और उसने को घर घर पहुंचाना चाहते हैं दोस्तो किस कविता में इसने सपत कविता किसकी है इसने सपत कविता है दोस्तो किसकी ए है किसकी है गांदी ए मिस्तर जी की ठीक है मिस्टर जी को अपन को याद रख लिना है अब यहां पर दोस्तों डाक्टर संभू नात सेह को नवनीत नवगीत नवगीत बिधा का प्रवर्तक माना जाता है अब आपसे अगर पूंचा जाएगा कि नवगीत बिधा का प्रवर्तक किशे माना जाता है शम्भू नात सेंको शंभू नात नव गीत संभू के यहां अपन का क्या करना नव नव गीत वताना नव गीत गाना है कैसे गीत गाना है नव नव गीत गाना है दोस्तों कहां पर शंभू नात के दरवार में नव नव गीत गाना है तो यह आपको याद रख लेना है ठीक है ये अपन को याद रखते हैं न नाव गीत ठीक है अब यहाँ पर देखो शुदामा पांडे धूमिल का पहला काब शंग रहे 1972 इश्वी में संसस्य सलक तक संसस्य सलक तक की रचनाकार कौन है तो संसस्य सलक तक की रचनाकार शुदामा पांडे धूमिल इसको भी अपन को याद रखती ना है ठीक है अब यहाँ पर देको धूमिल का अन्यकाब शंग्राय कौँशा है दोस्तो सुदामा पन्डे का प्रजात अंत्र भी है तो यह भी अपन को याद रखती ना ठीक है तो यह थी दोस्तो कुछ महत्पूर्ण चीज़े लेकिन अपन को जो पढ़ना है वो यह पढ़ना है ठीक है आज अपन को यह पढ़ना है दोस्तो महत्पूर्ण कथन यह अपन को पढ़ना ठीक है जिसका जो भी प्रस्ण है वो बाद में अपनी के लास में बीच बीच में कोई डिस्टर्ब नहीं किया जाता दोस्तो ना किसी का नाम लि आजाता बीच में इसलिए पिरीज जो भी आपके जो भी रहते हैं जिसको भी नाम लेने की और लिवाने की जाना जल्दी होती है वो लास्ट में आए और लास्ट में के पांच मिनिट में ठीक है पांच मिनिट में आपकी समस्य आए आपके नाम बीच में कोई बो डिस्टर् पड़ी है कि निजभासा उन्नति यहेशब उन्नति को मूल और बिन निजभासा ज्ञान के मिटे नाहिये को सूल पंक्ति भारतेंदु जी की है ना भारतेंदु याद रखे ना तरन तनूजा तत्तमाल तरुबर बहुच्छाए और जोके कूल सो जल परसन हित मनाहुं यह पंक्ति भी अपन को याद रखे ना है सभी लोग याद रखेंगे कोन कोई से निजभासा उन्नति यहे आपसे पूछी जाएगी भासा क्या पूछा जाएगा आपसे कि निजभासा उन्नति यहे यह पंक्ति किश्की है भारतेंदु जी की फिर आपसे पूछी जाएग पंक्ति किश्की है भारतेंदू की विदेश कहां से धन जा रहा है भारत से या अमेरिक्या से वो लिसर पैधन विदेश चली जात अपने भारत से विदेश जा रहाता धन है ना भारत से जा रहाता इस पंक्ति की रचनाकार भी कौन हो जाएंगे दोस्तों भारतेंदू कौन प्रताप नारण मेस्रे आपको पता है दोस्तों कि बर्शा कराने में जो पपिया होता ना पपीहा कैसा पानी पीता है कैसा पीता किसी को पता है बोले सर यहां इसका छेद रहता तो यहां से पानी पीता एक बूंध इसकी अंदर जाती है तो यहां यह पत्ति आपको याद रखेना कि यह बयारी तबे बदलेगी कचू पपीहा जब पूछे पीब कहा पपीहा जब पूछे पीब कहा यह प्रताप नारणा मिश्र की पंक्ती है जैसे कंता घर रहे तैसे रहे विदेश पंक्ती किश्की है पंक्ती प्रताप नारणा प्रताप कम नहीं होगा, तो यह भी आपको याद रखेना है, यह शबी लोग याद रखेंगे कि जैसे कंता घर रहे तैसे रहे बिदेश, प्रताप नारण मिश्ट्र बोले सर जैसे कंता घर रहे और तेयसे विदेश में रहते बोले प्रताप कम नहीं होता तो पंक्ती किस की होगी प्रताप नाराण मिश्र की भारतेंदू की बोले सर प्रताप नहीं होता तो प्रताप नाराण मिश्र है ना कौन करे जो नहीं कसकत सुनी बिपती बाल बिदब कि प्रताप नारण मिश्र है आप दोस्तों ये पंक्ती में ये कहा गया कि किसका करेजा किसका करेजा नहीं खिसकेगा किसका करेजा दोस्तों है नहीं खिसकेगा जो बाल बिद्वाओं की कथा सुने बाल बिद्वाओं की दोस्तों बात सुने बाल बिद्वाओं की बारे में उने है ना उसका करेजा खेसकता है वोले सर है ना ये प्रताप है वोले सर बाल बिदमाए पहले क्या होती थी दोस्तों कि बाल अवश्ता में ही शादी कर दी जाती थी है ना पाल ना में पाल ना में जूलना है और वोले शादी हो गई और जब बाल बिदमाए होती थी उनकी कथा आज सुनते हो आप तो आपका करेजा भी घहसटने लगता खशकने लगता हैं तो इसको याद रखने कोण को करेजा नहीं खिसकेगा बोले कोण का करेजा नहीं खिसकेगा जो बिपती बाल वे द्वन की सुनती हैं और प्रताप नारणा मि recommends की अपन को याद रख्टे न है ना केवल मनुरंजनना कभी का कर्म होना चाहिए उसमें उचेतुपदेस का भी मर्म होना चाहिए पंक्ती किष्की है दोस्तों, पंक्ती है मयथली शणगूप्ति की है ठीक है तो ये भारत भारती से ली गई है दोस्तों एक क्वेस्चन आपके एकजाम में आया था प्érioप आपको करमबद्य करना था है ना तो आपको भारत भारती दिया था एक भारत भारती 1912 एक साकेत दिया था 1931 एक यसोधरा दिया था 1933 और एक जै भारत दिया था 1952 का है ना यह अपन को याद करना है तो यहाँ पर याद रख्टे ना दोस्तो केवल मनुर अंजन्ना कभी का कर तूप्षार्म ना चाहिए ैसमें ओचे तो पिदेश का भी मर्म होना चाहिए पंक्ति किष्की है मैतरी शरनंगुप्ति की है ना इसको भी आपको याद रखे ना है अब यहाँ पर देखो सकी वे मुझसे कहकर जाते है ना कहे क्या वे मुझको अपनी पत बाधा ही पाते ये पंक्ति कहां से ली गई ये असोधरा अब ये सोधरा की रचनाकाल कौन है मैतली श्रण गुप्त है रचनाकाल क्या है रचनाकाल 1933 काब रूप क्या है काब रूप इसका खंड काब है क्या है ये खंड काब है असोधरा आपको पता होगा तो शक तनूजा तर्टमाल तरुगर भाव भारत अंदू पेधन विदेश चली जात एह अतिख्वारी भारते अंदू ठीक है एह बयारी तबे बदलेगी प्रताप नारानमिस्र है ना जैसे कंता घर रहे तैसे रहे विदेश प्रताप नारानमिस्र है कौन करे जो नहीं कसकत सुनी बिपतिबाल बिदवन की प्रताप नारानमिस्र की पंक्ती है ना जो बिस्यात संतन तजी ताही मूड लपता थी है ना ये राधा कृष्णदास राधा कृष्णदास इसको याद रखो केबल मनुरं जन्ना कभी का कर्म हमा मैत्री शलंगुप्त का जन्म बताना है आपको कब हुआ था मैत्री शलंगुप्त का जन्म कब हुआ था जल्ली शे बताईज अभी लोग केबल मनुरं जन्ना का कर्म होना चाहिए पंक्ती किश्की है मैत्री शलंगुप्त जी की ठीक है? शकीवे मुझसे कहे कर जाते यसोधरा से लिगई मैथरी शणंगुप्ति की पंक्ती, इन पंक्तियों को याद करना है, धीर धीर याद करते चलना है, अब यहां पर आते हैं कि अबला जीवन हाए तुमारी यही कहानी, और आचल में है दूद और आखों में पानी, पंक्ती क किश्की है पंक्ति किश्की है पंक्ति यसो धरा से ली गई दोस्तों और ये पंक्ति में 30 शनगुप्ति की है ठीक है यसो धरा क्या है खंड काब है ना जन्म कब हुआ था 1886 में किसका जन्म हुआ था 1886 में बोले सर में 30 शनगुप्ति का है ना तो यहां पर याद रख़े न अबला जीबन हाए तुमारी यही कहानी है ना ये यह سो धरा से ले गई दोस्तु पंक्ती और ये पंक्ती मैं अत्री शनुगुप्ति की है मैं अत्री शनुगुप्ति के बारे में अपन को याद रख्टेना है ठीक है इसको भी अपन को याद रख़े ना है है ना अब यहाँ पर देखो नारी पर नरका कितना अत्याचार है और लगता है बिद्रोह मात्र ही अब उसका प्रतीकार है यह किश ने कहा मैथली श्रणगुप्त ने बोले नारी पर नरका अत्याचार है सर तो उसको मैथी खवा दो, क्या खवा दो मैथी, शमज में आ जाएगी, किसी को ऐसा लग तो नहीं रहा, नहीं तो मैथी खवा देना, नारी पर नरका कितना अत्याचार है, मैं आइडिया दे रहा हूँ आप लोगों को, बोले नारी प अब आप बोलोगे आप कभी नहीं भूल जाएंगे इसको भूली नहीं सकते अगर एकजाम में आ गए ना पंकती कि नारी पर नरका कितना अत्याचार है वो ले मैत्री कब आओ है ना तो मैत्री शणंगुपते हम कौन थे क्या हो गए और क्या होंगे अभी आओ बिचार है आज मिलकर ए समस्या है शवी मैत्री शणंगुपते मेत्रीशन गुप्त ने कहा कि हम क्या थे और क्या हो गए देखो दोस्तों इन्होंने भारत भारती लिखी और जब से इन्होंने भारत भारती लिखी तब से क्या के क्या हो गए यह आपको याद रखेना है कि हम कौन थे क्या हो गए है और क्या होंगे अभी क्या होंगे अभी आओ बिचार आज मिलकर ये समस्या हैं सभी है ना तो बोले सर ये आपको याद रखना है ये मैत्री शलंगुप्ति की पंग्ती है किश्की है मैत्री शलंगुप्ति की भारत भारती की इन्होंने रचना की 1912 में है ना और भारत भारती से इतने प्रिसिद् क्या थे और भारत भारती की रचना की और हम क्या हो गए है ना तो यहाँ पर याद रख़े ना हम कौन थे तो यह भारत भारती से ली गई पंक्ती है और यह मैत्री शणंगुप्ती की है ठीक है बहुत बढ़िया अब यहाँ पर आते जिसको नहीं गोराओ तता निजदेश क अभिमान है बह नर नहीं नर नहीं नर पसु निरा है और मिर्तक शमान है मैं अथली शणंगुप्ती ही कह सकते दोस्तो राष्ट के बारे में इतनी अच्छी पंक्ती क्या कह रहे है कि जिसको है ना यह आपको याद रख़े नहीं जिसको नहीं गोराओ तता निजदेश का अभिमान है और वह नर नहीं पसु निरा है और मिर्तक शमान है दोस्तो इन पंक्तियों के अर्थ आपको याद नहीं करना अर्थ नहीं पूछा जाएगा आपसे कि इसका अर्थ क्या है इसको याद करना कि यह पंक्ती किसकी है तो इसमें अपन को क्या थोड़ा सा मसाला प बंदू को दंड देना धर्म है जैद्रत बद से ली गई दोस्तों है ना और जैद्रत बद का काब रूप क्या है जल्दीशे बताओ आपको पता है मेत्रीशन गुप्त ने सबसे जादा प्रबंद काब लिखे हिंदी शाहित में और लगबग 19 खंड काब लिखे इनों ने ज जैद्रत बद का काब रूप क्या है आपको बताना है और मेत्रीशन गुप्त की पंक्ती अधिकार खोकर बैठना एह महादुस कर्म है नियायार्त अपने बंदू को भी दंड देना क्या है धर्म है दंड देना धर्म है पंक्ती मेत्रीशन गुप्त की है जैद्रत बद से मेत्री शरंगुप्त का एक खंड काब है खंड काब है आपने को पता होगा दोस्तों कि मेत्री शरंगुप्त ने एक साकेत महा काब भी लिखा एक जैभारत महा काब भी लिखा है ना और बही मनुस्य है जो मनुस्य के लिए मरे मैत्री शनगुप्त ने कहा बही मनुस्य है जो मनुस्य के लिए मरे आप से पूछा जाएगा यह पंक्ती किस्की है बही मनुस्य जो मनुस्य के लिए मरे आप क्या बतना मैत्री शनगुप्त की पंक्ती किस्की है मैत्री शनगुप्त की ठीक है बही मनुष्य जो मनुष्य के लिए मरे अहां ग्राम जीवन भी क्या है क्योंना इसे सब का मन चाहे मैत्री शनगुप्त है हैना ग्राम का जीवन बहुत अच्छा है दोस्तों और मैत्री शनगुप्त की पंक्ती है इसको भी अपन को याद करना है ठीक है हाँ ब्रद्ध भारत बर्स ही संसार का सिर्मौर है ऐसा पुरातन देश कोई विश्य में क्या और है विश्य में क्या और है भारत भारती मैत्री शनगुप्त है, है ना, बोले हाँ, ब्रद्ध भारत बरस ही संसार का सिर मौर है, ऐसा पुरातन देश भी, देश कोई बिश्चो में क्या और है, बोले ऐसा पुरातन देश बिश्चो में कोई और नहीं है, जहां पर मैथी, मैथी की दोस्तों मैथी उपच्चती है, है ना, बोले ऐसा पुरातन देश और दूसरा नहीं है, बोले सर जहां के लोग, जहां के ब्रद्ध लोग मैथी खाते मैथी, तो मैथी से अपन को याद करना, बोले सर ऐसा पुरातन देश तो कोई नहीं है, जहां पर मैथी खाते लोग, कोई नहीं खाते, है ना, इसलिए याद लगते न, यहां ब्रद्ध भारत भरसी ही संसार का सिर्मोर है, ऐसा पुरातन देश कोई विश्व में क्या और है, ऐसा कोई पुरातन देश नहीं है जो मैती खाता हो, तो मैती से मैत्री श्रंगुप्त भारत भारती याद कर लिए रहा है, है ना राम तुम मानाओ हो इश्वर नहीं हो क्या तब मैं निरीश्वर हूँ इश्वर छमा करे मैं थ्रीशनगुप्त बोल ला हैं दोस्तों है ना इसको भी अपन को याद रखना है कि राम तुम मानाओ हो इश्वर नहीं हो क्या इश्वर नहीं हो क्या है ना तब मैं निरी को ही स्वर्ग बनाने आया साकेत साकेत नंगरी साकेत नंगरी का एक पंक्ति आती ना स्वर्ग को जा रही मिलने ऐसा कुछ आती ना पंक्ति का तो याद रखते ना संदेश नहीं में यहां स्वर्ग का लाया इस धर्ती को ही स्वर्ग बनाने है साकेत 1931 कितने सर्ग साकेत में राम काब पर आधारत ये दूसरा महा काब है दोस्तों राम चरित मानस के बाद ये दूसरा महा काब है साकेत और साकेत की रचनाकार को ने मैत्रीशन गुपते है ना 1931 इसका क्या है रचनाकार है इसको भी अपन को याद रखना है संदेश नहीं में यहां स्वर्ग का लाया ह और इस धरती को ही श्वर्ग बनाने आया, साकेत, चाकेत अपन को यात करना उसकी वें पराधिन रहेकर अपना सोख सोक ना कह सकता है, और अपमान जगत में केबल पशु ही सह सकता है। पंक्ति किश्की है राम नरेश्टर पाठी किश्की है राम नरेश्टर पाठी बोले है क्या बोले है कि पराधिन रहकर अपना सोख सोख ना कह सकता है है अपमान जगत में केबल पशुही सह सकता है पशुही सह सकता है राम नरेश्टर पाठी यह पंक्ति किश्की है दोस्तो राम नरीश तरपाथी की, राम नरीश तरपाथी का जन्म कब हुआ था, जल्दीश बताइए फटाक से, तरपाथी जी का जन्म भी अपन को याद करना है मैं ढूडता तुझे ता जब कुय ओर मैं, तुझे ता अंगीत को याद रखना है तरपाटी जी मैं डून्डता तो जेता जब कुंज ओर्वन में एक पंक्ती किषकी है तब आपको याद रख़े ना कि सरे पंक्ती राम नरीश्त्र पाटी की है किसकी पंक्ति रामने इस्तरपाटी आरोन यह मदुमाई देश हमारा है ना जहां पहुँच अंजान छितिच को मिलता एक शहारा इस चंद्रगुप्त नाटक्ष ली गई दोस्तों पंक्ति है और प्रिसाद प्रिसाद का जन्मे भी 1889 में हुआ था दोस्तों प्रिसाद का ज जहां पहुच अंजान छितिच को मिलता एक सहारा पंक्ति किश्की है तब पंक्ति यह चंद्रगुप्त नाटक से ली गई और पंक्ति जैसंकर प्रिसाद की है तो प्रिसाद की बारे में याद रख़ए ना है उसके बाद यहां पर देखें दुख की पिछली रजनी कामाईनी में प्रितम सर्ग चिंता दूसरा सर्ग आनंद है ना तो दुख की पिछली रजनी बीच बिकस्ता सुक का नबल प्रिभात का माईनी प्रिसाद ठीक है प्रिकृति के योवन का स्रंगार करेंगे कभी ना बासी फूल मिलेंगे बे जाकर आती सीग्र आ है उत्सु है उनकी धूल उनकी धूल ये पंक्ति याद रखना ये पंक्ति कामाईनी से ली गई प्रिसाद जी की पंक्ति है है ना कामाईनी महाकाब है प्रिसाद जी का ये भी अपन को याद करना है अब यहां पर अपन को याद रखना है दोस्तों ये पंक्तियों को ये पूरी पंक कार है मैंतरीशन गुपते हम कौन थे क्या हो गए हैं और क्या होंगे अभी आओ विचारें आज मिलकर ये शमस्याश अभी मैंतरीशन गुपते की पंक्ती है ये हो गए जिसको नहीं गोराव तथा निजदेश का अभी मान है वह नर नहीं नर पसून रहा है और मिरतक शमान है मैंतरीशन गुपते ये भी याद रख लिना है अब यहाँ पर देखे अधिकार को कर बैठना है महादुस कर्म है नयायार्त अपने मिल्च बंदु को दंड देना धर्म है जैद रत्बाद मैंतरीशन गुपते है अहाग राम जीवन भी क्या है क्यों न इससे सब का मन चाहें मैंतरीशन गुपते की पंक्ती है इसको याद रखो रखो हां ब्रद्द भारत बरस ही संसार का सिर्मोर है ऐसा प्रवतन देश को कोई की विश्व में क्या याद रखे ना तब मैं न दीष हूर हूं इस रचमा करें संदेश नहीं नहीं में यहां सवर्ग मनाने आया साकेत पराधीन रहकर अपना सुक्सोक ना कह सकता है कह सकता है और दोस्तों ये अपन को याद रखना है ये अपमान जगत में केवल पशू ही सह सकता है मैं ढूडता तुझे ता जब कुझ और बन में तुँ खोजता मुझे ता जब दीन के बतन में है ना तुँ आह बन किसी को किसी की मुझे को पुकारता था मैं था तुझे बुलाता संगीत के भजन में रामरेश तरपाथी तरपाथी जी यात करो अरोनयाह मदुमादेश हमारा ये पंक्ती किश्की है, अरोनयाह मदुमादेश हमारा चंद्रगुप्तिश प्रसाद की पंक्ती है, दुख की पिजली रचनी वीच, बिकस्ता सुका नबल प्रबात कामाईनी की पंक्ती प्रसाद की है दोस्तो, हैना प्रिकृति के योवन का स सा एक क्वेस्चन आपके लिए प्रसाद का अंतिम नाटक कौंसा है जल्दी शे आपको बताना है यह महत्पूर्ण पंक्तिया है दोस्तों नील परिधान बीच सुकुमार खुल रहा है मृदल अद खुला अंग खुला हो जियों बिजली का फूल मेग बीच गुलाबी रंग यह भी प्रसाद की पंक्ति है और यह पंक्ति भी किसकी है दोस्तों कामाईनी कामाईनी से ली गई है है ना इसको याद रखो हिमाद्री तुंग स्रंग से प्रबुद्ध सुद्ध भारती और स्वयम प्रभास समुझला सुतंत्रता पुकारती यह पंक्ति बहुत ही इंप दुरुप सौमनी है ना बिलकुश है और आपका आपका सही आंसर हो जाएगा यह चंद्रगुप्त नाटक से दिया गया प्रसाथ का चंद्रगुप्त नाटक आपने पड़ा होगा है मादरी तुंग स्रंग सेफ सुद्ध प्रवुद्ध सुद्ध भारती ठीक है तो यह चं जागरी है ना लहर लहर से ली गया और दोस्तों प्रसाथ का लहर का बशंगराय आपने पड़ा होगा लहर है ना याद रख्टे ना एक क्वेस्चन आता है कि लहर में दोस्तों संग्रहीत सबसे लंबी कविता कौनसी है आपको कमेंट में लिखना है लहर में संग्रहीत से लंबी कभिता कौनसी मानी जाती है कमेंट में लिखिए पटाक से अधरो में राग अमंद किये है पीए अलकों में मल्यज बंद किये यह पंक्ती है दोस्तों लहर से और प्रसाद की पंक्ती है जैसंकर प्रसाद हैं ход नारी तुम केवल स्रद्दा हो विश्वास रजत नंग पग तल में हैना प्यूस स्रोत सी बहा करो जीबन के सुंतर शमतल में तो ए पंक्ती भी आपको यात रखना एक कामाईनी से पंक्ती ले गई और प्रसाद की पंक्ती है नारी तुम केवल स्रद्दा किसका प्रतीक है ब प्रलाई की चाया ये क्वेस्चन भी कई बार आया है अब आपको बताना है क्या बताओगे आपको बताना है दोस्तों कामाईनी में स्रद्धा किसका प्रतीक है जल्दी शे बताओ कामाईनी में स्रद्धा किसका प्रतीक है स्रद्धा भी आएगा क्योंकि ये नारी तुम मनु जो है मनु मन का परतीख ए जात तो लेलो, प्रशाद दे देंगे एक आद बार, आ अपनी एक गुंदा कहानी पड़ी किसकी प्रशाद जी की, बुरे गुंदा क्या करते लीसे कुछ नहीं करते तोड़ा प्रशाद दे देते हैं ऐसा ही छेडो मत्य सुख का कण है प्रसाद प्रसाद की पंक्ती है याद करो अपना हो या औरों का सुख बड़ा की बस दुख बना बही है ना ये कामाईनी से लिगई पंक्ती है प्रसाद की ठीक है अरीयो करुणा की सांत कछार अरीयो करुणा की सांत कछार ये लहर से पंक्ती लि गई और प्रसाद क्या आपको बताना है दोस्तों हिंदी का प्रतम गीती नाट कौँशा है जल्दी शे बताओ अरी करणा की सांत कछार लहर ठीक है लहर से लिगई दोस्तों प्रसाद लेचल मुझे बहा भुलावा देकर मेरे नावएक धीरे-धीरे-धीरे-पंक्ति लहर प दिरे दिरे पंक्ति कीष्की है आप से पूचा जाएगा बोले प्रिसाद की है इन्दी का प्रतम गीती ना करूणाल है very गोड़ा अंसर है ना तो ये ले चल वहां भुलाबा दे कर मेरे नाविक धीरे धीरे प्रसाद की पंक्ति यात करना है जो घनी भूत पीडा थी मस्तस्क में इस मिर्ती सी छाई दुरदिन में आसू बनकर आज बरजने आई आसू आसू याद रखे ना आसू दोस्तो सी छाई दुरदिन में आसू बनकर आज बरजने आई है ना ये पंक्ति आसू से ली गई आसू प्रसाद जी कि आपको याद करना है ये याद रखे ना है ठीक है यहाँ पर रखो सुन्दर है बहग सुमन सुन्दर मानव तुम सब से सुन्दर तम पंत जी की पंत की देखो पंत जी की पंती है सुन्दर है बहग सुमन सुन्दर मानव तुम सबसे सुन्दर तम पंती किश्की है बोले सरी सुमित्रा नंदन पंती की यह आपको याद रख़े ना है है ना और दोस्तो सुन्दर है बहग सुमन सुन्दर मानव तुम सबसे सुन्दर तम है ना अगर सुम शुमित्र मिल जाएं तो दोस्तों आपका जीवन भी शुन्दर हो जाता है क्या हो जाता है शुन्दर हो जाता है तो सुन्दर है बहाग शुमन सुन्दर इसको याद कर देना बहुत अच्छी पंक्ती है है ना यह पंक्ती दोस्तों पंत जी की शुमित्रा नंदन पंत जी का जन में बता देना जरा, जन में कब हुआ तब पंत जी के बारे में, पूछा नहीं गया, टी जी टी में बड़े निरास हैं, लोग बोले सर पंत को घोल घोल के पिया, पंत को पूछा नहीं गया, पंत को नहीं पूछा गया, अपकी बार पूछा जाएगा, और सुन्दर कि है दोस्तो पंत की है यह पंत की याद रख रख रख्टे ना सुंदर विश्वास ही से बंता है तो पंत की प्रगती बादी रचना योग बानी कौँसी है योग बानी याद रखaru और दोस्तों पंत को प्रगतिबाद का प्रवर्तक माना जाता है ठीक है मुक्त करो नारी को माना उचिरबंदनी नारी को पंक्ती पंत की है ना और यह most important है ब्योगा होगा पहला कभी आह से उपजा होगा गान उमरकर आखों से चुपचाप बही होगी कभी ता अंजान पंक् पंत ने बड़ी अच्छी पंक्ती लिखी कि ब्योगी होगा पहला कभी आह से उपजा होगा गान उमरकर आखों से चुपचाप बही होगी कभी ता इंजान आपने देखा होगा दोस्तों कि जब व्यक्ति को ब्योग हो जाए है ना ब्योग हो जाए तो अपने आप क्या हो वली ने कहा कि ऐसी भक्ति अगर भगवान स्री राम की करोगी तो कल्यार हो जाएगा है ना तुलशी रास बोले हत तेरी की जिसको पूरा जीवन समर्पित कर दिया है ना उसने आज इतनी बड़ी बात कर दी छोड़ चाल के रतना वली को तुलशी रास निकल पड़े और फि दोस्तो सही किया कुछ लोगों ने गलत कर दिया एक क्वेस्टन आया था कि तुलशी रास की वह रचना कौनसी है जनुकी रचना दोस्तों ने सारी रेकade की मुक्ती है तूपको तूप तो वह रचना आपको बताना है है ना और यह बोगी होगा पहला कभी यह पंत की कवि है दोस्तो पंत जी की पंक्ती है ये भी आपको याद करना है है ना जननी जन में भूमी प्रिये अपनी है ना जो स्वरगा दपीचर गरी यसी ये भी पंक्त की है है ना और भारत माता ग्राम भासनी खेतों में फैला द्रग स्यामल सस्य भारा जन जीवन आचल ये पंक्ती भ एक्जाम में पूछला एक कोई भरोशा नहीं लेकिन अपन को पढ़ना नहीं छोड़ना पढ़ना है सारी पंक्तियों को पढ़ना है और पढ़ती रहना है बहुत सारे सात्यों ने अपकी बार गलती की दोस्तों की एक्जाम देने तो गए लेकिन एक्जाम देने जब गए त उन्होंने गलती की, क्या गलती की, उन्होंने दोस्तों जो बनते हुए प्रस्ने थे, उनको भी गलत कर डाला, है ना, ये गलती है पन को नहीं करना, मैं बार-बार आप लोगों के लिए बोल रहा हूं, बहुत सारी चीज़ें आप लोगों के लिए आती हिंडी में, पेपर जो प्रस्न आप से आ रहे हैं, उनको गलत नहीं करना, उनको गलत नहीं करना, है ना, ये गलत याद रखे ना, दोस्तों आपको पता है कि जो हनुमान बाहुक है, इन्होंने सारी रिक पीना से मुक्ती है, तो मैंने कई बार आपको बताई थी, सारी रिक पीना से मुक्ती ह तो इन्होंने हनुमान बाहुक की रचना की थी, है ना, बिलको शही है, शबी लोग वीडियो को लाइक जरूर कर दें, है ना, और दोस्तो इसी प्रकार से अध्यन करते रहें, सेयर करते रहें, और लाइक जरूर करते रहें, पढ़ते रहें, दोस्तो, आप मैं बता रहा हू कि सर मैंने दो महीने आपकी किलास अटेंड कर दी और मेरा सेलेक्शन हो जाए ऐसा नहीं होता है ना जब तक आपका दोस्तो अध्यान इतना नहीं हो जाए कि एक एक चीज आपके लिए समझ में ना आ जाए है ना दोस्तो बहुत अच्छी इसलिए मैं बोलता हूँ कि अध्य पढ़ना भी नहीं है अब पढ़ना भी नहीं है तो पास कैसे होगी आप चाहते हो कि दो दिन पढ़ें और एक्जाम पार हो जाए है ना तो याद रखते ना जूनियर जल्द ही किलास हैं चालू होंगी मैं बता दूँगा अभी जोस्तो जिनको भी अड़ीसल लेना वो ले सकते जूनियर टेट बाले है ना जहां पर आपको रिकॉर्डेट कोर्स भी रहेगा और टेस्ट भी रहेंगे दोस्तो और बहुत सारी चीज़े रहेंगी सभी सातियों क ठीक है बहुत बहुत धन्वास वतंदरता दिवश्की सभी लोगों को शुपकामना है अध्यन करते रहें पढ़ते रहें और अध्यन आप दोस्तों बहुत अच्छा करना है रेगूलर अध्यन करिए है ना आप लोग सोचते हैं कि सरम दो महीने की अध्यन में पास हो कि सलगे रहें तो सभी साथियों को धने बात कुछ महत्रपून पंक्तियां थी जिनको अपने पढ़ने का प्रयास किया है जहाँ जैसा रहा हो ट्रेक बताने का प्रयास किया तृ के बिलकुल और इसी प्रिकार से अध्यन करती रहें वीडियो को लाइक करती रहें और सीरीज भी उपलब दे 2020 टेस्ट सीरीज फिरी कराई जाती है रवी बार और गुरुबार को तो यह पर जाकर इस टेस्ट सीरीज का फायदा उटा सकते हैं आप लोग बहुत सारी टेस्ट सीरीज हो चुकी है तो उन्हें भी ले सकते हैं ठीक है बहुत बढ़िया धनबाद सभ जिसकी जो भी समस्या जूनियर टैट बाले और आगे आने बाले जितने भी दोस्तों एल्टी गरेड आदी जो भी एक्जाम होंगे उनके लिए साहित की तैयारी आपको जम कर करना है अब ये आपकी कोई नहीं सुनेगा कि ऐसा पेपर गया और मैसा पेपर गया मुझे अब तैयारी नहीं करना मूट खराब नहीं अगर आपको सेलेक्शन पाना है तो अपने आपको पहचानना पड़ेगा और डटना पड़ेगा डटोगे नहीं तो नहीं होगा है ना एक नारा बनाओ कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं पेपर आते रहे झाल झाल